हेलो गईज नमस्कार सस्रीयकाल और जैश श्रीराम तो पदारो स्पीस बग नामक यूटूब चैनल पर और आज का टॉपिक स्पीस की घ्यान से थोड़ा हट कर है तो सबसे पहले मैं एक कूशन पूशता हूँ वोस्ट कैटिगरी में वो लोग आते हैं जो बेटर लक और स्किल की मदद से रिच बनते हैं सेकंड कैटिगरी में वो लोग आते हैं जिनके पास टैलेंट होता है और वर्क करने की कंसिस्टेंसी होती है जिसके कारण वो रिच बनते हैं और इन दोनों कैटिगरी के अलावा कोई और तरीका है रिच बनने का। नए! पर थर्ड कैटिगरी भी एक्सिस्ट करता है, इसमें वो लोग आते हैं जो एक्सिडेंटले रिच बन जाते हैं। तो गाइज अज थर्ड कैटिगरी से बिलॉंग करने वाले एक ऐसे परसन के बारे में बात करेंगे जो एक इंसिडेंट की वज़े से रिच हुए हैं। तो गाइज अब स्पेस की दुनिया में चलते हैं, मतलब वीडियो को शुरू करते हैं। जोश्व नौर्थ सुमात्रा इंडोनेशिया में रहते हैं। ये थर्ड कैटिगरी में शामिल होते हैं क्योंकि एक दिन उनके घर की छत पर एक मेटियोरॉइट यानि उलका पिंड अचानक से आकर गिर गया था और उस मेटियोरॉइट की कीमत एप्रॉक्स 1.8 मिलियन क्लासिफाई किया था जो कि एक्स्ट्रीमली रेयर मेटियोर माना जाता है और इस मेटियोरॉइट का एक ग्राम 853 डॉलर के बराबर है।